MAHEL MAIN BHUKAMP। महल में भूकंप आ गया था। चारों ओर अफरा तफरी का माहौल था। सिपाही पागलों की भांति इधर उधर भाग रहे थे। हुआ यह था कि मुल्ला नसरुद्दीन और गुलजान के निकलने के बाद ही ख्वाजा सार की आंख खुल गई थी और नई दास्ता को उसके बिस्तर पर न पाकर उसने सीधे जाकर अमीर को इतला दी। फिर अमीर की चीख पुकार और दहाड़ सुनकर सभी एकत्रित हो गए। अमीर ने जल्दी जल्दी अरसला बेग को सारी स्थिति बताई। अगले ही पल मशालें जल उठी और महल में चप्पे चप्पे पर गुलजान को खोजा जाने लगा। अमीर के हुक्म से उसे भी उसके समक्ष हाजिर होना पड़ा। उसे देखते ही अमीर जैसे फूट पड़े, मौलाना हुसैन, ये सब क्या हो रहा है? माँ बदौलत को अब अपने महल में भी उस काफिर मुल्ला नसरुद्दीन से हिफाजत महसूस नहीं होती। ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी बादशाह के हरम से कोई दास्ता चुरा ली जाए। माँ बदौलत साहस बटोर कर महामंत्री बख्तियार ने कहा, ऐसा भी तो हो सकता है कि यह काम मुल्ला नसरुद्दीन के बजाय किसी और का हो। किसी और का? किसका? अमीर दहाड़े, और कौन ऐसी गुस्ताखी कर सकता है? आज सुबह ही हमें खबर मिली है कि Nasreddin बुखारा में लौट आया है और आज रात ही महल की दास्ता चुरा ली गई। हम पूछते हैं कि उसके अलावा ये हरकत और कौन कर सकता है? हम कहते हैं फुर्ती से उसकी खोज करो, चप्पे चप्पे पर सिपाहियों का पहरा लगा दो। अरसला बेग, यदि हमारी दास्ता न मिली तो तुम्हारा सिर धड़ से अलग कर दिया जाएगा। फिर सुई की भांति उसकी खोज शुरू हुई। पहरेदारों ने महल का कोना कोना छान मारा। इस तलाशी में मुल्ला नसरुद्दीन बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहा था। वो ऊट पटांग हरकतें कर रहा था, कभी कालीन हटाता, कभी पानी से भरे हौजों में छड़े घुमाकर देखता, कभी बेवजह ही शोरगुल मचाता, इधर उधर भागता फिरता, केतली, मर्तबान, यहां तक कि चूहों के बिलों में भी झांकने से न चूकता था। कुछ देर बाद अमीर की ख्वाबगाह में वापस लौट आया और काफी देर तक उस काफिर बदमाश मुल्ला नसरुद्दीन को पकड़ने की युक्तियां अमीर को सुझाता रहा। ये युक्तियां बड़ी चालाकी भरी थी। इन्हें सुनकर अमीर काफी खुश दिखाई दिया और फिर अमीर ने सोने के सिक्कों से भरी एक थैली लेकर उसे दे दी। उस रात वो अंतिम बार अपनी मीनार की सीढ़ियां चढ़ा। कक्ष में जाकर एक चमड़े की थैली में उसने उन सिक्कों को रखकर अपने लिबास में जज्ब कर लिया। फिर कक्ष का द्वार बंद करके सीढ़ियां उतर मीनार से नीचे आ गया। आज वो आजाद पक्षी की भांति लंबी उड़ान भरना चाहता था। इस सोने के महल में अब उसका दम घुटने लगा था, मगर जैसे ही वो फाटक के निकट पहुंचा उसके पांव जाम होकर रह गए।
सामने का दृश्य देखकर उसका रंग पीला पड़ गया। एक एक करके उसके सभी साथियों को फाटक के अंदर लाया जा रहा था। आने वालों में सबसे आगे बूढ़ा नयाज, फिर चाय खाने का मालिक अली, उसके बाद यूसुफ लोहार और इस प्रकार पंद्रह लोगों का काफिला था। सबको कैद में डाल दिया गया। अमीर के हुक्म से कल सुबह उनकी किस्मत का फैसला होना था। अब इतने लोगों को वहां फंसा छोड़कर भला मुल्ला नसरुद्दीन कैसे भाग सकता था? अब उसका पहला काम था अपनी जान जोखिम में डालकर उनकी रिहाई।